गजब का चित्र बनाया उसने, छोटे से मासूम चेरेगा, खिल खलाता हुआ बच्चा, इतना सुन्दर, छोटे छोटे जिम्पल, जो भी उस चित्र को देखे, खुश हो जाए। मैं मनन से पहले एक और चित्र बनाओंगा, और इस बार जो चित्र बनाओंगा ना, दुनिया का सबसे बद सुरत चेरा बनाओंगा। ऐसा गंदा सकल का कोई इंसान नहीं होगा जैसा मैं बढ़ाओंगा एक सबसे सुन्दर और एक सबसे गंदा अखबार में पठेने एड़र्टीजमिंट दे दी आवशकता है एक बद्दे से बद्दे चेहरे की अब कौन संपर्क करे था सारे टक्कर मार ली कोई बद्दे से बद्दा चेहरे ना मिला किसी ने बताया जेल में एक अपरादी बंद है इतनी बूंडी शकल चोडा नास मोह के उपर सुराख काली रंग लंबे-लंबे दाथ फटे हुए कान और त्योरी पड़ी इतना ग्रणित चेहरा पहुँच गया चित्तरकार जेल में जेलर से कहा कि मैं वो चेरा एक बार तेखना चाथता हूँ, की करेगा? एक टाहि blank मैं उसका चित्तरबनाँगा, जेलर जोर जोर से अच्या रहा जा रहा हुँच चैहरे रहा वहरा रहा ज्या, स्मय बात बताईतों जेलर सन्देश बेज आव fanud त्या को चीत्तरबनाना चारता है, मेरा चित्र बढ़ाओगा इतनी गंदी शकल का समझ में नहीं आई पर फिर भी वो ग्रनित चेरे वाला इंसान आके बैठ गया चित्रकार से बोला हाँ बता भाई ए भगवान चित्रकार ने उसकी शकल देखी ऐसा तो उसने सूचा भी नहीं था इतनी बदी शकल इतना गंदा चे छोटे से मासूम चेरे का ऐसा चित्र बनाया था कि सारी दुनिया उससे खुश होगे मैं मरने से पहले एक ऐसा चित्र बनाना चाहता हूं जिससे भूंडी किसे की सकल लाओं जिससे गंदा और बद्दा किसे का चेरा दाओं सुनके वो बद्दी शकल का आदमी चिंतित हो जया कहता है चित्रकार महराज मेरेको एक बार फोटो दिखाओगे वो चित्र दिखाओगे जो आपने बच्वन के मासुन चेरेका बनाया था चित्रकार ने अपने बैक से निकार के वो चित्र उसको दिखाया, देखते ही वो दाढ़ मार के रोप रहा, मासुओं की दाढ़ पहे निकले, चित्रकार ने पूछा रहे क्या हुआ, उसने बताया ये फोटो मेरा है, जो चित्र आपने बना रखा है ये मेरा चित्र है, बच करती गई नगंदी काम करता गया हमेरी शकल भी गड़ती गई